आप सभी को diwakarphysics में स्वागत है। चलिए इस वीडियो में हम जो हाउस होल्ड सर्किट है या जो POWER है, POWER रिलेटेड जो है उसके विषय में कुछ क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे, खास करके numericals, electric power, electric bill, ये सब जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में आपको मिलेंगे। तो वीडियो पूरा देखिए और आप भी मेरे साथ सॉल्व करते रहिए, सिर्फ वीडियो देखना नहीं है, आपको भी सॉल्व करते रहना है, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन यहाँ मैंने लिख के रखा है, तो ये 2017 का क्वेश्चन है। An electric bulb of resistance 500 watt draws a current of 0.4 ampere. Calculate the power of the bulb, uh, bulb and the potential difference at its ends. तो यहाँ पर देखिए क्या क्या दिया है, पहले लिख लीजिए। रेजिस्टेंस दिया है 500 ओम, करंट दिया है 0.4 एम्पियर, तो अभी हमें चाहिए POWER. तो अभी POWER का फॉर्मूला है डायरेक्ट आई स्क्वायर आर। तो POWER का फॉर्मूले होते हैं, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, जल्दी जल्दी आपका रिवीजन हो जाएगा। Energy by time basic formula. तो P is equal to V I, P is equal to I square R और P is equal to V square by R. तो इसमें करंट दिया है और रेजिस्टेंस दिया है, तो ये फार्मूला हम यूज़ करेंगे। तो I have 0.4 square into 500, तो ये 16 हो गया, 500, सो 90, तो ये 90 वाट। तो इसका हम सॉल्व करेंगे तो 80 वाट आ रहा है, ठीक है। तो 80 वाट इसका POWER होगा। अभी दूसरा क्वेश्चन है पोटेंशियल डिफरेंस V, तो V निकालना है। तो V निकालने के लिए I R, Ohm's law लगाइए, I into are, दोनों दिया गया है, बहुत आसानी से निकाल सकता है। सो 0.4 इंटू 500, इसका मतलब 20 0 0, सो 200 वोल्ट इसमें पोटेंशियल डिफरेंस।
तो जब हम न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं तो यूनिट सही लिखना ज़रूरी है, नहीं तो आपका वन मार्क्स आईसीएसई में कट जाता है। जैसे यहाँ वोल्ट निकालना है, पोटेंशियल डिफरेंस, तो वोल्ट लिखना ज़रूरी है क्योंकि हम एसआई यूनिट में काम कर रहे हैं, तो ये बिना यूनिट का आपको रॉन्ग दिया जाएगा। इसलिए न्यूमेरिकल सॉल्व करते वक्त आपको यूनिट लिखना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए अगले क्वेश्चन में जाते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन इस तरह से है, ये 2016 का क्वेश्चन है। Calculate the quantity of heat produced in 20 ohm resistor carrying 2.5 ampere in 5 minutes. तो इसमें 2.5 एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है, 20 ओम रेजिस्टेंस दिया है और 5 मिनट में कितना एनर्जी रिलीज करता है। तो हम लिखेंगे आर 20 ओम करंट दिया है 2.5 एम्पियर और टाइम दिया है 5 मिनट्स। तो अभी यहाँ देखते हैं हम एसआई यूनिट में दिया है, तो इसको भी हम एसआई यूनिट ऑफ टाइम निकालेंगे। सो 5 into 60, so 300 seconds, so second is the SI unit, तो इसलिए मैंने यहाँ चेंज कर दिया। अभी फार्मूला है एनर्जी, तो हीट का फार्मूला है, तो मैं यहाँ फार्मूला लिख देता हूँ W, sorry H equals to V Q, एक फार्मूला हो गया, H equals to V I T हो गया, H equals to I square R T हो गया, V square by R T. तो ये कुछ फार्मूले हैं, ठीक है। तो अभी इसमें कौन सा लगाना है, आपको आर दिया है, आई दिया है, तो टाइम दिया है, तो ये फार्मूला अप्रोप्रिएट लग रहा है, तो इसको यूज़ करना है। तो आई स्क्वायर आर टी, तो फार्मूला हमें मालूम चल गया, वैल्यूज हमारे पास में है, हमने यूनिट को भी चेंज किया, एसआई यूनिट में सबको किया, तो ये सब चीज़ें आप याद रखिए। तो I square 2.5 into 2.5, resistance 20 और टाइम है 300, तो यहाँ हो जाएगा 25 बाई 10, 25 बाई 10 और 20 इंटू 300। तो यहाँ पर ये कैंसिल कर सकते हैं, दो जीरो कैंसिल हो गए। सो ये 25 into 25 into 250 कीजिए, तो ये 500 हो गया। 25 into 500 into 3, तो twenty five into five one twenty five into three, so कितना आंसर आएगा, three seventy five zero zero joule. देखिए तो ये हो गया answer three thirty seven thousand five hundred joule. तो ये हीट निकाल रहे हैं तो आंसर जूल में होगा क्योंकि हमने सभी वैल्यूज एसआई यूनिट में पुट किया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरह से है, two bulbs are marked hundred watt two hundred twenty volt and sixty watt hundred ten volt, calculate the ratio of their resistances. तो अभी यहाँ पर हमें POWER दिया है और भी दिया है, ठीक है। देखिए अब दूसरा, दूसरा बल्ब है पी वन we one लिख लेते हैं। तो दूसरा बल्ब का है सिक्सटी वाट और we to है हंड्रेड टेन वोल्ट। तो POWER और वोल्टेज दिया है तो हमें रेजिस्टेंस निकालना। अभी रेजिस्टेंस हम वी स्क्वायर बाई पी, क्योंकि P is equal to V square by R है, तो R is equal to V square by P हो, तो ये फार्मूला यूज़ करेंगे। तो पहले बल्ब का रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं, फिर दूसरे का निकाल सकते हैं, फिर रेशियो निकाल सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। ये एक तरीका है। और एक डायरेक्ट तरीका है हम लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ कुछ ऐसे फैक्टर्स दिए गए जो जल्दी से कट जाते हैं, तो इसलिए हम क्या करेंगे, R one V one sorry V one square by P one, देखिए ये फार्मूला लगा। अभी मैं यदि रेशियो निकालना चाहता हूँ are to, तो इसका हो जाएगा P two by V two square, क्योंकि ये रेशियो, रेशियो में ये उल्टा हो जाएगा, ठीक है। तो आप पहले, अ, इसके नीचे लिख के फिर उसको सेटिंग कर सकते हैं, यदि आपको समझ में आता है, क्योंकि ये डिवाइड में आ गया तो इसका उल्टा हो जाएगा। तो वी स्क्वायर बाई पी है तो पी बाई वी स्क्वायर हो जाएगा। अभी हम वैल्यू पुट कर लेंगे डायरेक्ट, तो जल्दी से कट जाएगा, कैलकुलेशन आपका कम हो जाएगा। देखिए two hundred twenty V one, two hundred twenty square है, फिर पी टू कितना है सिक्सटी वाट, पी वन कितना है था हंड्रेड वाट, और we to कितना है हंड्रेड टेन इंटू हंड्रेड टेन। ये इतना आसान दिया है। देखिए ये टू से कट जा रहा है, ये भी टू से कट जा रहा है। अब सेपरेटली करेंगे तो ये स्क्वायर करके देख, देखना पड़ेगा, टाइम वेस्ट होगा। तो ऐसे कुछ याद रख सकते हैं, रेशियो निकालना है तो डायरेक्ट फार्मूला को रेशियो करके निकालने से ज़्यादा आसान हो जाएगा। देखिए तो twelve by five, twelve is to five, यानी कि पहले बल्ब का रेजिस्टेंस ज़्यादा है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम। An electric heater is rated thousand watt two hundred twenty volt. Calculate the resistance of the heating element and the current flowing through it. देखिए यहाँ पर हमें क्या क्या दिया गया है, POWER दिया गया है thousand watt, voltage potential difference दिया है टू हंड्रेड वोल्ट, ये दिया है और कुछ नहीं दिया है। तो हमें रेजिस्टेंस निकालना है। तो जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने देखा था वी स्क्वायर बाई पी, तो यही फार्मूला लगाएंगे। तो वी हो गया two hundred into two hundred by thousand, तो ये फोर्टी वाट हो गया, सॉरी फोर्टी ओम हुआ। तो फोर्टी ओम रेजिस्टेंस इसका, हम्म, देख सकते हैं। और नेक्स्ट है current, so I is equal to P by V. तो P is equal to V I मैंने बताया फर्स्ट क्वेश्चन में, तो I is equal to P by V. तो POWER दिया है थाउजेंड और वोल्टेज टू हंड्रेड, तो फाइव एम्पियर करंट यहाँ से फ्लो करेगा। देखिए यहाँ पर, अ, जो इलेक्ट्रिक बिल का क्वेश्चन है, an electric heater is rated four kilowatt two hundred twenty volt. Find the cost of using it for twelve hour at the rate of, uh, three rupees per unit. ठीक है, तो अभी यहाँ पर एक समझना है कि power is equal to work done by time, heat by time, energy by time. तो energy is equal to power into time, तो ये फार्मूला हमें लगाना है। ठीक है, ये फार्मूला हमें लगा के करना है। और POWER को हमें किलोवाट में करना है और टाइम को आवर में करना है, तभी जाके ये जो पर यूनिट बोलते हैं, ये यूनिट का मतलब होता है किलोवाट आवर। तो इसलिए आपको एनर्जी किलोवाट आवर में निकालना है। उसके लिए POWER को किलोवाट में होना चाहिए, टाइम को आवर में लेना चाहिए। तो चलिए हम यहाँ क्या क्या दिया है देख लेते हैं। POWER देखिए फोर किलोवाट, तो ये पहले से किलोवाट में दिया है, अच्छी बात है। और यदि वाट में दिया रहता है तो डिवाइडेड बाय थाउजेंड कीजिए तो किलोवाट में आ जाएगा, डिवाइडेड बाय थाउजेंड। ठीक है, ओके। POWER किलोवाट में। अभी टाइम देखेंगे, इसको बारह घंटे चलाया तो टाइम भी दिया है ट्वेल्व आवर, तो ट्वेल्व आवर ही रखिए, इसको सेकंड में चेंज मत कीजिए, हम किलोवाट आवर में सॉल्व करेंगे। तो अभी energy is equal to power into time, four into twelve, so forty eight kilowatt hour हो गया।
अभी एक किलो वाट आवर का थ्री रुपीज़ है, तो कॉस्ट हो गया forty eight into three rupees, eight into three twenty four, twelve fourteen, so one hundred forty four rupees आपको बिल देना पड़ेगा इसके लिए, ठीक है। तो इस तरह से हम जो है पावर के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और कुछ सर्किट बेस्ड भी क्वेश्चंस हैं तो उसको मैं अगले वीडियो में लेके आऊँगा, ठीक है। Thank you. Diwakar physics में स्वागत है। चलिए इस वीडियो में हम सर्किट बेस्ड electric Power का क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे और साथ ही करंट निकालना है, रेजिस्टेंस, पावर, तो ये सब इस वीडियो में आपको अच्छे से समझने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर सर्किट मैंने बना के रखा है। तो ये सर्किट में 12 वोल्ट बैटरी दिया है जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस है 2 ओम और 4 ohm and 6 ohm are connected in series. तो पहला क्वेश्चन है करंट इन द circuit, तो सर्किट में कितना करंट है। तो इसके लिए आपको एक पॉइंट याद रखना है कि जब भी ऐसे कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस दिए रहते हैं तो सर्किट में करंट टोटल रेजिस्टेंस के हिसाब से होता है, ठीक है। टोटल रेजिस्टेंस कितना है उसके हिसाब से करंट निकलेगा। इसलिए आपको क्या करना है कि टोटल रेजिस्टेंस सर्किट का निकालना है, उसके बाद हम फार्मूला लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर दो रेजिस्टेंस सीरीज में है, तो हम लिखेंगे पहला पार्ट आर एस, तो फार्मूला क्या है R one plus R two, तो ये four plus six, so ten ohm, ten ohm है। और ये जो इंटरनल रेजिस्टेंस भी है देखिए यहाँ पर, और इंटरनल रेजिस्टेंस हमेशा इसके साथ सीरीज में ही होता है। तो पहले एक्सटर्नल का कंप्लीट निकालना है, फिर उसके बाद जो टोटल रेजिस्टेंस है उसको ऐड कर देना है इंटरनल रेजिस्टेंस के साथ। सो 10 ये टोटल एक्सटर्नल है और इसमें 2, सो 12 ओम रेजिस्टेंस हो गया, 12 ओम हो गया। अभी हम क्या करेंगे, करंट निकालेंगे। तो V देखिए यहाँ पर 12 वोल्ट दिया है, V 12 वोल्ट है, तो करंट का फॉर्मूला क्या है, V by total resistance या E M F by total resistance. तो टोटल V हो गया 12, टोटल रेजिस्टेंस भी 12, तो ये 1 एम्पेयर करंट फ्लो करेगा।
ठीक है, तो ये हो गया पहला क्वेश्चन। अभी दूसरा क्वेश्चन में potential, sorry terminal voltage of the cell. अभी टर्मिनल वोल्टेज क्या होता है, ये E M F total is equal to terminal voltage plus voltage drop inside the cell, ये हो गया। तो इसलिए जो टर्मिनल वोल्टेज यानी कि जो हमें बाहर सर्किट में मिलता है और सर, सेल के अंदर में जो रेजिस्टेंस की वजह से वोल्टेज ड्रॉप होता है, दोनों मिला के ई एम एफ होता है। तो इसलिए अभी हमारे पास ई एम एफ भी है 12 वोल्ट, करंट भी मिल गया, इंटरनल रेजिस्टेंस भी दिया है। तो हम क्या करेंगे, V T equals to E M F minus I R करेंगे। नहीं तो और एक फार्मूला भी यूज़ कर सकते हैं, terminal voltage equals to current into external resistance. जो खाली एक्सटर्नल रेजिस्टेंस उसको लेना है, जैसे ये एक्सटर्नल रेजिस्टेंस 10 ओम है, तो ये फार्मूला भी लगा सकते हैं। ठीक है, ये फार्मूला भी लगा सकते हैं और ये फार्मूला भी लगा सकते हैं, दोनों में से ही आंसर आएगा। तो चलिए निकाल लेते हैं second. So terminal voltage equals to E M F minus I into R. तो ई एम एफ हो गया 12 वोल्ट, आई हो गया 1 और आर हो गया 2, सो 10 वोल्ट इसमें मिलेगा। और आप यदि चाहते हैं दूसरा फार्मूला लगाना तो V T equals to I R, I कितना है 1 और एक्सटर्नल रेजिस्टेंस 10 है, यानी कि इंटरनल को छोड़ के, तो 10, तो 10 वोल्ट, तो ऐसे भी निकाल सकते हैं। अभी थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन में देखिए potential difference across 6 ohm resistance, potential difference across 6 ohm resistance. अभी V निकालना है यहाँ पर, इस ये दोनों पॉइंट के बीच में अक्रॉस दिस। अब इसके लिए जो V आपको याद आता है I R, तो क्या I हमारे पास में है जो यहाँ से फ्लो करेगा? बिल्कुल। तो यहाँ से जो सर्किट से करंट आएगा, सेल से करंट आएगा सॉरी, तो ये जो है कितना निकाला हमने 1 एम्पेयर, तो ये 1 एम्पेयर यहाँ से फ्लो करेगा, तो इसमें भी 1 एम्पेयर रहेगा, इसमें भी 1 एम्पेयर सीरीज में है। तो इसका मतलब हमें जो 1 एम्पेयर करंट है वो 6 ओम में भी फ्लो कर रहा है, तो ये 6 हो गया। और रेजिस्टेंस सॉरी करंट है 1 और रेजिस्टेंस तो है ही 6, खाली इसके बीच में निकाल रहे हैं, इसको नहीं लेना है, तो इसलिए 6 वोल्ट ये रहेगा। देखिए, तो इसलिए हम इसको यहाँ पर लिख देते हैं third part, V equals to I into R, ये सिक्स ओम वाला। तो इसका मतलब करंट वन फ्लो कर रहा है और आर है सिक्स ओम, तो सिक्स वोल्ट हो गया। पोटेंशियल डिफरेंस निकाल रहे हैं, वोल्टेज यूनिट सही सही होना चाहिए। अभी दूसरा क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन है, electrical energy spent per minute in four ohm resistor. तो अब फिर बात वही आता है, तो फोर ओम रेजिस्टर में हमारे पास क्या क्या है, तो हमारे पास करंट है, देखिए वन एम्पेयर करंट है, फोर ओम अपना आर है ही, टाइम भी दिया है, टाइम है वन मिनट, तो आई है, आर है, टाइम है। तो हमने शुरू जो पिछली वीडियो है उससे हमने क्या सीखा था, POWER वाला, तो उसमें हमारे पास रेजिस्टेंस हो गया फोर ओम, करंट हो गया वन एम्पेयर जो फोर एम्पेयर फोर ओम में भी फ्लो कर रहा है, टाइम वन मिनट। कहाँ से पता चला, क्वेश्चन में देखिए पर मिनट दिया है, तो इसका मतलब इसको सिक्सटी सेकेंड्स लिखेंगे। तो फॉर्मूला क्या है एनर्जी का, I square R T, I square R T. तो वन स्क्वायर आर कितना है फोर और टाइम है सिक्सटी, टू हंड्रेड फोर्टी जूल, ये आंसर है टू हंड्रेड फोर्टी जूल। तो जूल होगा क्योंकि एनर्जी निकाल रहे हैं। तो ये आ गया, इस तरह से सॉल्व करना। और ये जो रेजिस्टेंस है आपको कंबाइंड करना है, इंटरनल लेना है, कैसे पता चलेगा, तो यहाँ पर ये बोल रहा है इन फोर ओम रेजिस्टर, तो ये रेजिस्टर फोर ओम लेना है, करंट वन एम्पियर और टाइम सिक्सटी। तो इस तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं सर्किट का प्रॉब्लम। तो आप भी इस तरह से क्वेश्चन लेकर और भी प्रैक्टिस कीजिए तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो ये फार्मूले हैं, ये फार्मूला खास करके जो अभी इस वीडियो में सीखा, E M F is equal to terminal voltage plus voltage drop in the cell, that is I into small R, और वी होता है, वी टी होता है आई इंटू कैपिटल आर, जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, बैटरी को छोड़ के जो बाकी रेजिस्टर लगाया। तो इस तरह से सॉल्व करना। Thank you.